हाई, आज मैं आपको बताऊंगी ACDT यानि की गैस की दबा के दो बड़े साइड इफिक के बारे में ACDT यानि की गैस जिसे की इंडिया की 50% पापुलेशन तो परशान होगी ही साथी में महिलाएं जो हैं उनमें ये समस्या सबसे ज़ादा देखने को मिलती है तो आज की इस फीडियो में मैं आपको ACDT यानि की गैस की दबा के बारे में बताऊंगी जिसका नाम है पी-40 जिसमें पेंटो-प्रा-जोल नामक केमिकल है अब मैं आपको बताऊंगी की पी-40 का यूज कहां कहां पी किया जाता है पी-40 का यूज होता है जैसे की जनरल खाद्समंगली से होने वाली गैस में ठीक है नॉर्मल गैस में भी आप इस टेबलेट का इस्तमाल कर सकते हैं इसके अलावा इरोसिव एसो फैगाइटिस में इसके अलावा गैस्टो इसो फेजियल रिफ्लेक्स ये क्या होता है आपक इसके मूह से पेट तक जाती है जिसके थ्रूखाना जो है वह मूह से पेट में जाता है तो क्या होता है इसमें पेट में बनने वाला जो एसीड है वह एसो फैगस तक आ जाता है इसके अलावा जो लिंजर एलीसन सिंड्रोम ये क्या है पेट के आग के उपरी हिस्से में ट बैक्टिरिया होता है जो कि आपके इस्टुमाच चाफिड डुदुनम में इन्फेक्शन काज करतेता है तो इन सारी डिजीज में याने की बिमार्यों में पीफोटी टेबलेट का यूज होता है अब मैं आपको बताऊंगी कि पीफोटी टेबलेट अपना काम कैसे करता है प आपके खाने को अच्छे से पचाने के लिए बैक्टिरिया को खाने के साथ में जो बैक्टिरिया होते हैं उनको मारने के लिए साथ ही में खाने के साथ में जो एकसेस मात्रा में तेल वासा की मात्रा होती है उसको सरीर से बाहर निकालने के लिए पेट में एसीट का सिक्रे किया जाता है अब मैं आपको बताओंगे कि टेंटो प्राजोल टेबलेट के कॉमन साइड़ क्या क्या है नोजिया यानि की जी मिचलाना वॉम्टिंग उल्टी का होना ब्लोटिंग पेट फुलना हेडेक सीरदर्ट डायरिया बारबर दस्तोना इस्टमच पेल पेट में दर् दवा के मेजर साइड इप्रेक्ट हैं पहला यह है कि आपके सवीन में मैंगनेशियम की गमी हो जाएगी और दूसरा यह है कि इस टेबलेट को लंबे समय तक इस्तमाल करते रहने से आपकी जो बोन्स है ना आपकी हड्डियां वह हो जाएंगी कमजोर हो जाएंगी तो कभ सब्सक्राइब कर दिजीगा ठेंक यू